मिθुन राशी मासिक रासीफल अग दिसम्बर दो हजार चोबिस के लिए तो चलिए जानते हैं मिθुन राशी कैसे रहने वाली है दिसम्बर माह में सुरुआत करते हैं पारिवारिक जीवन से पारिवारिक रिस्थे पहले की तुल नामे बहतर बनेंगे तथा आपसे रिस्तों में मजबूती आएगी परिवार के सदस्य आपसे प्रभावित होंगे तथा घर के किसी सदस्य की नोकरी भी लग सकती है यदि परिवार में संपत्ती को लेकर कोई पुरहना विवाद चल रहा है तो वह भी इसमा सुलच जाएगा तथा सभी का आपके प्रति इस्वास मजबूत होगा आपके पिता को लेकर चिंतित रह सकते है तथा उनका स्वास्त भी बिगड़ सकता है ऐसे में उनकी बात को ध्यान से सुने तथा उनका पूरा ध्यान रगे इस माँ उन्हें आपके प्रेम की आवशक्ता है व्यापार्वे नोक्री वर्ष के आखरी मा में आर्थिक द्रिस्टी से कुछ नुकसान संभव है इस समय आपके ओपर मंगल भारी रहेगा जिससे बचने के लिए आप प्रति दिन हानुमान 40 अका पार्ट अवश्य करेगा अराजनीती से जुड़े लोग अपने लिए नए अफसर की तलास में रहेंगे लेकिन उन्हें निराशा ही हाथ लगेगी नोक्री कर रहे लोगों का मन अस्तिर रह सकता है तथा उनका अपनी जोब से महो बंग होने की आशनका है ऐसे में उनका अपने सह कर्मी के साथ किसी बात को लेकर मदवे सामने आ सकता है ऐसे में अपने मन पर नियंतरन रखे तथा कोई भी डिरने सोच समझ कर ही ले शिक्षा वे करियर च्षात्रों के लिए ये मां उत्तम रहेगा तथा परिक्षा में उन्हें अच्छे अंक प्राप्त होगे उनका मन रचनात्मक्ता में ज़्यादा लगेगा तथा वे उसमें कुछ नया करने का परियास करेंगे वोच्छ शिक्षा ग्रहन कर रहे छात्रों को अपने सहपाटियों का पूरा साथ मिलेगा तथा आगे का मार प्रसस्त होगा यदि आप परतियोंगी परीक्षा की तियारी कर रहे है तो इस माँ आपके लिए कोई सुप समाचार आ सकता है जिससे आपका मन आनंदित रहेगा प्रेम जीवन प्रेम जीवन के मधुर बने रहने के संकेत है महा के मद्धे में आपका अपने साथी के साथ किसी बात को लेकर मदबेद हो सकता है लेकिन आपसी समझ के कारण वह जल्दी सुलज जाएगा इस दोनान रिस्तों में किसी अंजान व्यक्ति के दुआरा खटास दालने का परियास किया जाएगा इसलिए किसी परकार के सडियंतर से बच कर रहे आने था रिस्तों में दूरिया बढ़ सकती है यदि आपका विवा नहीं हुआ है तो इस माँ आपके लिए मामा पक्स की ओर से कुछ अच्छे रिस्ते आ सकते है तथा आप भी उन में तथा आप भी उन से प्रसन होगी स्वास्त जीवन महा के सुरवात में सब कुछ सामाने रहेगा आप पहले से ज़्यादा स्वास्त महसूस करेंगे हाला कि दूसर सब्ता आते आते सरदी लग सकती है और स्वास्त बिगड सकता है इस दोरान तेज बुखार होने की भी संभावना है जिस कारण सरीर में भी कमजोरी बनी रहेगी ऐसे में ठंडी चीजों के सेवन से दूर रहे और पूरी सावधानी बरते महा के मद्य में किसी बात को लेकर मन शंका में रह सकता है और क्या किया जाए और क्या नहीं यह इस्तिती उत्पन हो सकती है ऐसे में अपनों से बड़ो का प्रामश बहुत काम आएगा मिथुन राशी के लिए लकी नंबर रहेगा दिसंबर माह में चार लकी कलर रहेगा संत्री जे शरी राम